तो जो आदमी मूर्खों का सरदार rahul gandhi को कहेगा वो panauti सुनेगा। और ये अभी दो दिन के ही हैं सारे, ये मैं पुराने नहीं बता रहा हूं आपको। तो मूल रूप से है क्या कि भारतीय जनता, लेकिन एक चीज जान लीजिए, मैं आपको बताऊं कि अब चुप नहीं रहेंगे हम लोग, बिल्कुल चुप नहीं रहेंगे। जवाब मिलेगा, करारा जवाब मिलेगा।
Welcome to hullad media दोस्तों, पांच राज्यों का विधानसभा चुनाव अब बिल्कुल अंतिम राज्य तेलंगाना की ओर बढ़ चला है। राजस्थान विधानसभा चुनाव खत्म हो चुका है, लेकिन चुनावी सरगर्मी की बात करें तो कांग्रेस से लेकर भाजपा दोनों ही तरफ से जमकर एक दूसरे के नेताओं पर शब्दों का वार देखने को मिला, जिसमें मूर्खों का सरदार, panauti, जेब कतरा जैसे बयानबाजी दोनों ही पार्टी के शीर्ष नेताओं का एक दूसरे पर किया गया। अब इसी डिबेट में एंकर के सवाल पर कांग्रेस प्रवक्ता ने भयंकर गुस्सा जाहिर करते हुए क्या कहा है, आप भी देखिए।
Surendra Rajput, इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा नोटिस दे दिया rahul gandhi को उसी panauti वाले हमले के लिए, और आपने पीछे हटने के बजाय, पीएम का अपमान नहीं होना चाहिए ये कहने के बजाय दो कदम आगे बढ़ा दिए, panauti आजम कह दिया, फेकू नंबर वन, झूठों के सरदार। कहां जाकर रुकेगी ये बहस?
इतना छोटा पहले कभी नहीं हुआ होगा।
बड़ा पुराना सा शेर था, कहते ना कि आज किसी ने दिल तोड़ा तो हमको जैसे याद आया, जिसका दिल मैंने तोड़ा था वो जाने कैसा होगा। अगर आप इसकी बात करते हैं तो आपको उन्नीस सौ बावन से लेकर के आज तक कांग्रेस में गांधी परिवार के और कांग्रेस के ऊपर हमलों की जानकारी आप लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा सारा। एक शब्द चला गया, पूरे के पूरे लोग परेशान हो गए। मैं आपको दिखाता हूं अभी अभी, मतलब छोड़ दीजिए पुरानी बातों को। तो आदमी कहता है हमको उससे पहले मूर्खों का सरदार rahul gandhi को कह रहे हैं। कोई मतलब है? कोई मतलब है कि आप हमें ये देखिए, ये रहे rahul gandhi की अकल घुटनों में भारतीय जनता पार्टी का आधिकारिक ट्विटर हैंडल से है, उस पर न कोई एक्शन, न कोई रिएक्शन और न ही मीडिया में कोई खबर। ये रहे, ये देख लीजिए आप चाहें तो, मतलब मैं ये अपनी नि-, इसके बाद दूसरा आप हमला देख, ये देखिए, मूर्खों का सरदार। तो जो आदमी मूर्खों का सरदार rahul gandhi को कहेगा वो panauti सुनेगा।
ई तो साला होना ही था।
और ये अभी दो दिन के ही हैं सारे, ये मैं पुराने नहीं बता रहा हूं आपको। तो मूल रूप से है क्या कि भारतीय जनता पार्टी, केंद्रीय चुनाव आयोग या उनके समर्थक मीडिया का वर्ग एक तरफा चीजें क्यों देखता है?
आप मुझे मुझे बताइए ना, क्या आपके भी सामाजिक उद्बोधन में सब, क्या नाम, जो आपका उद्बोधन हुआ, क्या आपने rahul gandhi की अकल घुटनों में है? आपने देखा वो ट्वीट? मेरा आरोप आप पर भी है, मुझे आपसे भी निराशा है।
ये भगवान क्या जुल्म है।
आप इतने सभ्य और इतने सुसंस्कृत और इतने सामाजिक रूप से जागृत पत्रकार हैं, लेकिन आपने एक बार भी भारतीय जनता पार्टी के उस ट्वीट का नहीं जिक्र किया। आपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भाषा का जिक्र नहीं किया जिसमें प्रधानमंत्री जी ने मूर्खों का सरदार का और भारतीय जनता पार्टी ने ट्वीट किया है, मैंने आपको दिखाया।
अच्छा, इससे पहले कि आप आगे जाएं, अपने अपने बचाव में, अपने डिफेंस में बस दो लाइनें कह देता हूं मैं।
तो भाई आप हमसे क्या चाहते हैं? सारी सारी सभ्यता हम ही से चाहते हैं आप।
मैंने इसी मुद्दे पर पिछले तीन दिन में तीन बहस की है, जब से यह विवाद शुरू हुआ है, रोज इस पर बहस हुई और रोज हमने मूर्खों का सरदार और तमाम तरह की जो जो बातें दोनों तरफ से कही गई हैं वो सब दिखाई हैं।
चुप, बिल्कुल चुप।
लेकिन आज कांग्रेस पार्टी के ट्विटर हैंडल से जो ट्वीट हुए, दो, panauti आजम और वो जो चार फेकू नंबर वन और panauti के साथ साथ झूठों का सरदार, ये मैंने आज दिखाया। लेकिन bjp के ट्विटर हैंडल से उसके बाद पिछले शायद कल या परसों के बाद कोई ट्वीट नहीं आया है, इसीलिए मैंने ये आज आज की खबर ली है, आज आज का जो अपडेट है।
सर, सर एक दिन पुराने हैं ये दोनों ट्वीट, दोनों ट्वीट हैं।
Surendra Rajput,
मैं ये कहता हूं लेवल प्लेइंग फील्ड, आप मेरे दोस्त हैं इसीलिए मैंने शिकायत भी कर दी। जिस चैनल का एंकर मेरा इस तरीके का जिससे मुझे उम्मीद नहीं होती सभ्यता की, मैं उनसे शिकायत भी नहीं करता। लेवल प्लेइंग फील्ड बराबर रखिए ना सर, मैं तो ये कहता हूं।
नहीं नहीं, लेवल प्लेइंग फील्ड देखिए मैं बता रहा हूं फिर से कॉन्टेक्स्ट समझिए ना।
और ये तो ये नेशनल ट्विटर हैंडल के,
bjp ने तो उस लड़ाई को आगे नहीं बढ़ाया, क्योंकि कल से हम लगातार कह रहे थे प्रवक्ताओं से, नेताओं से, ये ये स्तरहीन बहस है, ये खत्म होनी चाहिए।
Are you comedy me?
bjp ने उसके बाद उसे आगे नहीं बढ़ाया, लेकिन कांग्रेस अभी भी panauti आजम, फेकू नंबर वन, झूठों के सरदार कह रही है। इसीलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं क्यों?
अभी मैं फिर से कहता हूं, सुनिए सुनिए सर, अभी वो भी लिख लिख लीजिए। नेशनल ट्विटर हैंडल के बाद आप आ जाइए स्टेट के ट्विटर हैंडल्स पर, इनके राजस्थान के, तेलंगाना के, मध्य प्रदेश के, पूरे हर जगह के ट्विटर हैंडल पर आ जाइए, आपको जानकर के हैरानी हो जाएगी। सच बात यह है मानक भाई, बिल्कुल बंद होनी चाहिए। मैं आपसे सहमत हूं, भाषा की सभ्यता संस्कार सबके रहने चाहिए, लेकिन सारी जिम्मेवारी क्या हमारे सर पर है? हमारे सर पर इस तरीके से जिम्मेवारी मत ला दिए आप। आप हम मानते हैं आप हमें ज्यादा जिम्मेवार मानते हैं, हम मानते हैं आप भाजपा को जिम्मेवार नहीं मानते हैं, वो मूर्ख और मूर्खों का सरदार भी कह सकते हैं क्योंकि वो बेवकूफ है, जाहिल है, पढ़े लिखे नहीं है।
अब मेरे नाम पर बिल मत फाड़िए, मेरे कंधे पर रखकर बंदूक मत चलाइए।
हम जानते हैं इस बात को, ठीक है ना।
मैं तो ये कह रहा हूं सबकी बराबर जिम्मेदारी होती है।
हम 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 जानते हैं कि आप उनको सर सुनिए सुनिए ना, मैं तो मैं
और बल्कि देखिए, मैं तो आपसे यहां तक सहमत हूं, मैं तो आपसे यहां तक सहमत हूं कि प्रधानमंत्री की या रूलिंग पार्टी की ज्यादा जिम्मेदारी होती है, मैं ये कहने को भी चलिए तैयार हूं। लेकिन जैसे मैंने बताया, एक दिन या दो दिन से उन्होंने उस बहस को आगे नहीं बढ़ाया, पर आप अभी भी उस पर लगे हुए हैं।
बिल्कुल नहीं, तो ये ये आप कहने, मैं
क्या उसके पीछे राजनीतिक वजह है Surendra Rajput?
मैं सर, मैं मैं
अब मैं असली सवाल पे आ रहा हूं, स्तरहीन बहस है वो अलग बात है, क्या क्या इस बहस से कोई राजनीतिक फायदा होता है क्या सुरेंद्र राजपूत?
मैं वही आपसे कह, मैं आपसे मैं आपसे सह,
अभी बताता है भाई, अभी बताता है।
कोई देखिए, मैं आपसे सहमत हूं और मैं इस बात से भी सहमत हूं कि आप उनको नहीं मानते, उनको आप जाहिल मानते हैं, मानते रहिए, ठीक है, हम आप, आपकी जिम्मेवारी का एहसास आपने हमें दिया है, इसका भी धन्यवाद और हम आगे ध्यान रखेंगे। लेकिन एक चीज जान लीजिए, मैं आपको बताऊं कि अब चुप नहीं रहेंगे हम लोग, बिल्कुल चुप नहीं रहेंगे। जवाब मिलेगा, करारा जवाब मिलेगा और स्तरहीन बहस बंद होनी चाहिए, यह भी अपने आप में सच है।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना।
आज देखिए एक बड़ी मजेदार बात बताता हूं आपसे, छोटी सी बात है। राजस्थान में एक गारंटी चल रही है नरेंद्र मोदी जी की, नरेंद्र मोदी जी की एक गारंटी चल रही है सर राजस्थान में, और बड़ी बढ़िया गारंटी है वो, और हम भी मानते हैं कि वो गारंटी होनी चाहिए। इस देखिए, मोदी की गारंटी साढ़े चार सौ रुपए में सिलेंडर राजस्थान में है ना सर, आप ही के, आपके पास है, सोशल मीडिया पे है पूरे, उस पर नरेंद्र मोदी जी की गारंटी है। ये मोदी जी की गारंटी लिखी है, ये चाहे तो आप ये देख लीजिए, ये मोदी की गारंटी। अब आप मुझे बताइए कि नरेंद्र मोदी जी राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं? क्या ये साढ़े चार सौ रुपए का सिलेंडर पूरे देश में नहीं होना चाहिए? क्या नरेंद्र मोदी जी सिर्फ राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं? क्या उत्तर प्रदेश के लोगों को साढ़े चार सौ रुपए का सिलेंडर नहीं मिलना चाहिए? मध्य प्रदेश के लोगों को नहीं मिलना चाहिए? उत्तराखंड के लोगों को नहीं मिलना चाहिए? जहां भाजपा के शासित राज्य है उनमें तो कम से कम मिल जाना चाहिए।
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
ऐसे झूठे लोगों के सामने जब हम लड़ेंगे तो निश्चित तौर पर एक चीज जान लीजिए, एक दो बातें अगर वो जवाब देंगे तो हम बाद में भी जवाब देते रहेंगे। हालांकि ये सब चीजें बंद होनी चाहिए।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
तीन चार चीजें बड़ी स्पष्ट हैं और आपको भी, आप जानते हैं, लेकिन आपकी कोई व्यावसायिक मजबूरी होगी, इसलिए प्रधानमंत्री का किया गया वादा और मुख्यमंत्री के किए गए वादे में अगर लोग अंतर नहीं समझते हैं तो कहते हैं ना कि जिसको ये गुरूर है वो कि वो मजे में है, या तो वो फकीर है या नशे में है। नशे वाले लोगों को आप जवाब नहीं दे सकते हैं। आप मुझे बताइए, प्रधानमंत्री की गारंटी, न मोदी की गारंटी। मोदी मुख्यमंत्री नहीं है, मोदी प्रधानमंत्री है। अगर मेरे राज्य का मुख्यमंत्री गारंटी देता है तो वो उत्तर प्रदेश में हो या नहीं हो, कर्नाटक में हो या नहीं हो। हालांकि सिलेंडर वाली गारंटी हर जगह है, राजस्थान में भी है, हिमाचल में भी है, छत्तीसगढ़ में भी है और कर्नाटक में भी है। हमारे पास गारंटी जो है वो हमने सब जगह दे रखी है, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी गारंटी मोदी दे रहा है।
ठीक है।
गारंटी कोई शिवराज जी ने नहीं दी, गारंटी कोई क्या नाम उन्होंने नहीं दी, आ, किसी और आ, यू, क्या नाम चीफ मिनिस्टर ने, योगी जी ने। गारंटी उत्तर प्रदेश में भी दो सिलेंडर की गारंटी मोदी जी और अमित शाह ने दी थी।
जब प्रधानमंत्री गारंटी देते हैं तो देश को गारंटी देते हैं, मुख्यमंत्री जब या विपक्ष का नेता गारंटी देता है तो अपने राज्य को गारंटी देता है। इतने छोटे से अंतर को चूंकि भारतीय जनता पार्टी का पक्ष लेना है रागी साहब को, अच्छे आदमी है लेकिन पक्ष लेना है उनका। दूसरी बात रागी साहब, पेट्रोल की बात, मध्य प्रदेश में 109 रुपए लीटर है पेट्रोल, राजस्थान में 107 रुपए है लीटर पेट्रोल।
आदमी अच्छे हैं, गलत पार्टी की मदद करते हैं।
तीसरी बात संजू वर्मा जी सुन लीजिए, आंखें को आंखें खोल करके, कान को खोल करके, सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने कभी rahul gandhi जी को क्या नाम सीरियल अफेंडर नहीं कहा।
काम नहीं कर रहा है, आप फिर हमको मौका नहीं देते हैं बोलने के लिए।
हाई कोर्ट ने गुजरात के कहा था और क्यों कहा था वो भी आप जानती हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल नहीं कहा था, या तो आप इसमें क्षमा मांगिए नहीं तो बाकी चीजें भी देखी जाएंगी।
मजा आया।
तो साथियों, डिबेट में अगर एंकर के सवाल पर कांग्रेस प्रवक्ता के जवाब का निष्कर्ष निकाला जाए तो कांग्रेस अब भाजपा नेताओं की तरफ से अगर उनके नेता यानी कि rahul gandhi पर कोई भी ऐसी बयानबाजी की जाती है तो पलटकर कांग्रेस भी वैसा ही जवाब देने वाली है। मतलब साफ है, आगे आने वाले लोकसभा चुनाव पर नेता अपने शब्दों पर अगर कंट्रोल नहीं रखते हैं तो मर्यादा किस हद तक गिरेगा कहा नहीं जा सकता है। इस डिबेट पर आपकी क्या प्रतिक्रिया, कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।